आज पहुंचे हैं himachalpradesh में और himachalpradesh के टाहलीवाल गांव है। यहाँ पे इन्होंने कैंप लगाया बाकायदा। आरोग्य केंद्र, किडनी, लीवर, लकवा, सांस पथरी, sugar, थायराइड, cancer, खुजली, बीपी रोगों का इलाज किया जाता है। आचार्य शेर सिंह पोसवाल जी जो कभी डॉक्टरों के पास पहुंचे थे और डॉक्टर ने जवाब दे दिया था आप कभी ठीक नहीं होंगे और आप ऐसे ही रहेंगे जिंदगी भर, वो लोग भी आज दौड़ रहे हैं, सरपट काम कर रहे हैं।
घुटने से लेके कमर से लेके सर्वाइकल तक का ऑपरेशन कर रहे हैं, बस वो नसें काट देते हैं और वहां से वो दर्द कम हो गया। वो भी हुआ हुआ नहीं भी हुआ कोई गारंटी नहीं है। लेकिन हमारी जो ये पद्धति है, जो ayurved जो पद्धति है, जो अपनी प्राचीन पारंपरिक जो चिकित्सा है, जो इनसे राजा महाराजाओं का इलाज होता था, इससे अगर आपने एक बार कर दिया, एक बार कोई चीज सेट हो गई, ताउम्र स्वस्थ रहता है आदमी।
कि राजू दीक्षित को फॉलो कर रहे हैं, हर घर हिंदुस्तान का स्वस्थ हो और वो भी थोड़े से पैसे में, कोई बिगर दवाई के तरफ के ना मरे। और शेर सिंह पोसवाल गुरुजी की बातचीत करें, गौशाला चलाते हैं ये और निःशुल्क स्कूल चलाते हैं बच्चों का, जो गरीब बच्चे हैं, जो पढ़ने में सक्षम नहीं है, जिनके कापी किताब नहीं है, उन बच्चों को कहीं ना कहीं कापी किताब देना, फ्री शिक्षा देना। दवाइयों का फटाफट ये बीमारी बताइए, सबसे गंभीर बीमारी कौन सी है जिनका लंबा इलाज चलता है और वो दवाई लेनी पड़ती
देखिए, ये गंभीर जो बीमारियां जैसे sugar से हम कह देते हैं, cancer है हमारे, ये सर्वाइकल जिनको हम मानते हैं, ये थोड़ी सी लीवर और किडनी, ये थोड़ी गंभीर बीमारियां, लेकिन ये भी छह महीने के अंदर।
है? हार्ट भी तो है, हार्ट
हार्ट कोई गंभीर बीमारी नहीं है, हार्ट तो बना दिया है।
पहले, पहले तो मेरे से बैठ के उठा नहीं जाता था और बैठने उठने में दिक्कत होती थी, चलने में भी, टांगों में दर्द, backpain तो हमेशा ही रहती थी, ना झुक सकती हूँ ना कुछ। अभी ये है थोड़ा फर्क पड़ गया।
जो पैसा थोड़ा बहुत गुरुजी के पास आता है आप लोगों से, वो गौशाला चलाते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, अनाथों को किताबी, पेन, कॉपी, ड्रेस वो देते हैं, वो पैसा उधर लगा देते हैं। नमस्कार, एक बार फिर दोबारा से स्वागत आपका haryananews24 पे। मैं हूं munnalamba, मेरे सहयोगी विनय सिंधु के साथ हम पूरे भारत में जाते हैं। एक बार फिर शेर सिंह पोसवाल जी गुरुजी हमारे साथ खास बातचीत में मौजूद हैं और हम मौजूद हैं himachalpradesh के टाहलीवाल, टाहलीवाल गांव के अंदर मौजूद है himachalpradesh के। और गुरुजी ने यहाँ पे कैंप लगाया है और गुरुजी अक्सर पूरे भारत में कैंप लगाते रहते हैं, कभी मुंबई और कभी कहीं, कभी रोहतक, कभी कहीं, कभी कहीं। आज गुरुजी पहुँचे हैं himachalpradesh में और himachalpradesh के टाहलीवाल गांव है। यहाँ पे इन्होंने कैंप लगाया बाकायदा। आरोग्य केंद्र, किडनी, लीवर, लकवा, सांस पथरी, sugar, थायराइड, cancer, खुजली, बीपी रोगों का इलाज किया जाता है। आचार्य शेर सिंह पोसवाल जी और ये इसी तरीके से ट्रीटमेंट करते हैं और सैकड़ों लोग कहीं ना कहीं बहुत ही ayurved नुस्खे और ayurved दवाइयों से ठीक हो चुके हैं, जो कभी डॉक्टरों के पास पहुंचे थे और डॉक्टर ने जवाब दे दिया था, आप कभी ठीक नहीं होंगे और आप ऐसे ही रहेंगे ज़िंदगी भर। वो लोग भी आज दौड़ रहे हैं, सरपट काम कर रहे हैं। वो लोग जो डॉक्टर ने जवाब दे दिया था आप मरने वाले हैं महीने में, दो महीने में, वो लोग भी आज कहीं ना कहीं स्वस्थ हो चुके हैं, ठीक हो चुके हैं शेर सिंह पोसवाल जी से। और ये विद्या सभी को तो नहीं आती, लेकिन गुरुजी पोसवाल जी पुरानी विद्या है इनके पास। तो इन्होंने पीछे बीच में संन्यास भी ले लिया था, हमारे एक इंटरव्यू में इन्होंने बताया था। लेकिन अब कहा कि हर घर में पांच लोग तो पांच के पांच मरीज हैं, दोबारा से इससे विद्या में आना पड़ेगा मुझे। और अब ये लोगों के बीच जा रहे हैं, जहां ज़रूरत होती है वहां पहुंच जाते हैं और कैंप लगाते हैं अक्सर जाके, और लोगों को कहीं ना कहीं सहायता पहुंचा रहे हैं। कई रोगी हमें ऐसे भी मिले हैं पोसवाल जी के जो चारपाई पे पड़े थे पिछले बारह बरस से, और जो पोसवाल जी के पास पहुंचे और उन्होंने ऐसी क्या नस दबाई, वो भी चलने लगे। वो कहते हैं ना, लगनी हो तो राख की चोट ही लग जाती है, और बड़े-बड़े डॉक्टर, बड़े-बड़े डिग्रीधारी कहीं ना कहीं फेल हो जाते हैं। तो ayurved में सच्चाई है, बाकी सब झूठ है। मैं फिर कहता हूँ, माने या ना माने, ayurved पक सच्चाई है, क्योंकि ayurved में ठीक होने के बाद फिर कभी वो बीमार होता भी नहीं है। लेकिन ayurved पे भरोसा हमारे भारत के लोग कम करते हैं और विदेशों के लोग ज़्यादा ayurved पे भरोसा कर रहे हैं। तो हम himachalpradesh में मौजूद हैं और गुरुजी के साथ हमें अक्सर मौका मिलता है कहीं-कहीं जाने का, अच्छा भी लगता है क्योंकि पूरे भारत के लोग खबरें देखते हैं और गुरुजी के पास कैंप लगवाते हैं या गुरुजी खुद भी पहुंच जाते हैं जहां पे दीन दुखी होते हैं। तो गुरुजी से बातचीत करेंगे। ये इसी तरीके से यहाँ तीन दिन का कैंप himachalpradesh के टाहलीवाल गांव में, himachalpradesh के ये कैंप लगाया गुरुजी शेर सिंह पोसवाल जी ने। तो ये अभी थोड़ा सा एक बार इनको वो थेरेपी दी है, ट्रीट दिया है, तो तीन दिन के कम में शायद ये तीन दिन बुला भी लेंगे इनको तीन दिन तक। पहले जी आपसे भी जान लेते हैं, आप यहीं से हैं?
हाँ जी सर।
क्या नाम है?
मोनिका शर्मा।
अच्छा मोनिका शर्मा जी, ये कैंप आपके थ्रू?
हाँ जी सर।
तो आपने क्या सोचा यहाँ अ, हिमाचल के टाहलीवाल गांव में हम कैंप लगवाएं?
सर मेरा सौभाग्य है जी, मेरे आचार्य जी गुरु इधर लोगों की सेवा के लिए आए हैं। मैंने एक बार इनको बुलाया, उसी उस पर आके जी कैंप लगाने। मेरी भी ए, मैंने इनसे सीखा है काम ना जी। तो मैं सो-, सोचती हूँ कि हमारे हिमाचल में भी सब लोग स्वस्थ रहें, आरोग्य रहें, न-, जिनको भी नाड़ी की समस्या है वो उनकी दूर हो जाए।
बिल्कुल, बहुत अच्छी बात।
हम हॉस्पिटल में जाते हैं तो एक तो खर्चा बहुत आ जाता है और आदमी ठीक नहीं होता, तो इसी पर्पज़ से मैंने अपने आचार्य गुरु जी को बुलाया इधर।
बहुत अच्छी बात।
हिमाचल के लोगों को हाँ स्वास्थ्य संपूर्ण भारत स्वस्थ रहे जी, यही हमारा मोटिव है।
ओके, तो तीन दिन का कैंप लगाया आपने?
हाँ जी, हाँ जी। तीन दिन का सर। हाँ जी।
ओके, तो तीन दिन का टाली वाला आपके घर पे रहेगा कैंप?
हाँ जी, घर पे रहेगा सर।
तो काफ़ी लोग यहाँ फ- फायदा लेंगे।
हाँ जी, हाँ जी, काफ़ी लोग लाखों की संख्या में जी हो जाएंगे आगे आगे।
चलो, तो गुरुजी सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद, हमसे बातचीत कर रहे हैं और बड़ा अच्छा लगता है आपसे बातचीत करते हैं। तीन दिन का कैंप यहाँ?
हाँ, यहाँ तीन दिन का कैंप लगाया जा रहा है और आने वाले समय में क्या यहाँ, हाँ, मोनिका जी हमारे जो स्टूडेंट रहे हैं, ये समझिए सीखा है इन्होंने हमसे।
तो
तो यहाँ एक आरोग्य केंद्र हम खोल रहे हैं अब, जिसके की संरक्षण मोनिका ही जी करेंगे। हम भी महीने में एक दो दिन आते रहेंगे यहाँ पे।
यहीं पे या पहाड़ी के ऊपर कर रहे हैं?
नहीं, अभी तो यहीं बना रहे हैं, लेकिन फिर बाद में ऊपर लेके जाएंगे। हाँ, अभी फ़िलहाल यहीं बनाएंगे।
आरोग्य केंद्र यहाँ हिमाचल में भी कर रहे हैं और यहाँ शिक्षिका ये, ये रही हैं, गुरुजी के शिखा है शर्मा जी ने, ये मेरे साथ मौजूद हैं, ये यहाँ के संचालन करेंगे और जी मेयर से भी बातचीत करेंगे।
के मेयर है जी।
सबसे पहले आपको क्या समस्या?
सर मेरा तीन महीने पहले एक्सीडेंट हो गया था।
अच्छा,
हाँ, बाइक से बाइक टकरा गई थी मेरे से, तो उसके कारण थोड़ा मेरे को पेन हो रहा था कमर में, तो वही मैंने बताया था। कोई वैसे ऐसी कोई मेरे को पहले से कोई समस्या नहीं थी, एक्सीडेंट के बाद थी। तो गुरुजी ने जैसे कि किया थोड़ा ट्रीटमेंट, तो उससे बेहतर लग रहा है।
ओके। गुरुजी कितनी बार बुलाएंगे इनको?
इनको तीन बार आना पड़ेगा।
यानी कि यहाँ तीन दिन तो आप हैं ही, फिर आपके शिष्य क्या नाम है?
हाँ, तीन दिन हम यहाँ, हाँ, फिर बाद में मोनिका जी करते रहेंगे, लेकिन इनको तीन दिन आना है। इनकी बॉडी अनबैलेंस हो रही थी चोट लगने की वजह से, तो अभी हमने इनकी बॉडी को सेट किया है और इनको आसन बताएंगे जो
तो गुरुजी शुरू में आपने दबाया, वो कड़क की आवाज़ आई थी, वो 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 क्या था?
वो
एक बार स्टार्टिंग में अभी हम यहाँ बैठे थे, कटक की आवाज़ आई थी।
देखिए क्या होता है, जैसे कि इनका एक्सीडेंट हुआ तो रीढ़ की हड्डी थी, रीढ़ की हड्डी के अंदर क्या है कि ज्वाइंट होते हैं, ऐसे ज्वाइंट होते, तो वो ज्वाइंट खिंच गया थोड़ा सा, और जैसे ही हमने उसको प्रेस किया है तो वो सेट हो गया अपनी जगह, और वो सेट हो गया तो धीरे धीरे जैसे आसन ये हम बताएंगे इनको, ये आसन करते रहेंगे, बिल्कुल फिट हो जाएंगे, ताउम्र स्वस्थ रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाली इनको।
तो डॉक्टर तो इस बीमारी को पकड़ नहीं पाते कभी भी, कभी ऑपरेशन बोलते, कभी दवाई लिखते, कभी कुछ करते।
नहीं डॉक्टर देखिए ऐसा नहीं है डॉक्टर नहीं पकड़ पाते, डॉक्टरों को पता है इसका, लेकिन इनका एक मकसद उठा लिया है कि एलोपैथी में लूट कैसे मचानी है, क्योंकि हमारे जो भारत देश का जो, जो ज्ञान था वो आज लुप्त होता जा रहा है और हम आज यूरोप का जो द-, वो है कल्चर है उसको अपना रहे हैं। उन्होंने हमारे यहाँ ऐसी व्यवस्था खड़ी कर दी है कि हमें लूटने का, और लूटने का कारण क्या बना है कि जो एलोपैथी जो दवाइयाँ चल रही हैं वो सिर्फ दर्द के पैटर्न पे काम किया उन्होंने, बाकी और किसी पैटर्न पे काम नहीं किया।
तो उसकी वजह से वो जानते हैं, लेकिन अगर ऑपरेशन ना बताएं, कोई भयभीत नहीं होगा, डराएंगे नहीं, तो वो पैसे कैसे कमा पाएंगे। वहाँ करोड़ों रुपए दे के हम आज एम बी बी एस करके आते हैं, फिर करोड़ों रुपए बिल्डिंग में लगाते हैं। तो हमारे पास तो कोई करोड़ों रुपया का सिस्टम ही नहीं है। भाई दो चेयर हैं, एक द-, गद्दा है और एक तकिया है, और उससे ही करते हैं। तो हमें कोई लोग पैसा नहीं दे के राजी है। वहाँ उनको इसलिए पैसा दिया जाता है कि वो भयभीत करते हैं और फिर कहते हैं कि आपका ऑपरेशन होगा।
ऑपरेशन होगा, पहले डराया जाता है, फिर फिर जेब पे डाका मारा जाता
हाँ, डराया जाता है पहले हमारे डाका मारा जाता है। तो हमारी ज़मीनें जा जाते हैं, बिक जाती है और फिर भी ऑपरेशन कराते रहे, फिर भी कोई उसका मतलब ये नहीं है कि ठीक हो जाएंगे आप।
है। ऑपरेशन जी
घुटने से लेके कमर से लेकर सर्वाइकल तक का ऑपरेशन कर रहे हैं, बस वो नसें काट देते हैं और वहाँ से वो दर्द कम हो गया। वो भी हुआ हुआ नहीं भी हुआ, कोई गारंटी नहीं है। लेकिन हमारी जो ये पद्धति है, जो ayurved जो पद्धति है, जो अपनी प्राचीन पारंपरिक जो चिकित्सा है, जो इनसे राजा महाराजाओं का इलाज होता था, इससे अगर आपने एक बार कर दिया, एक बार कोई चीज़ सेट हो गई, तो बस घर पे आसन वगैरह जो बताएंगे वो करते हैं, ताउम्र स्वस्थ रहता है आदमी, कोई दवा गोली लेने की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन यही है, हम चाहते हैं कि भारत के जो, जो पुण्य दोबारा से इस पद्धति पे आना चाहिए और अपनी ayurvedic पद्धति को अपनाना चाहिए, जा ताकि हम भारत को सोने की चिड़िया बना सकें। निरोगी स्वस्थ रहेंगे तभी हम सोने की चिड़िया बनेगा हमारा भारत। नहीं तो आज हम अमेरिका, यूरोप की जितनी भी कंपनियां बड़ी-बड़ी मल्टी की में यहाँ आई हुई हैं, अस्सी परसेंट पैसा हम विदेशों को भेज रहे हैं। कमा किसके लिए? विदेशों के लिए। हम बीस पैसे में कहाँ अपना जीवन यापन कर रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि पूरा भ्रमण कर रहे हैं हम पूरे देश में घूम घूम के, और इस पद्धति को आगे बढ़ाने का आप सबका सहयोग मिल रहा है, आप सबका प्यार मिल रहा है हमें, और इस पे दोबारा से, अ, लोग आ रहे हैं अपनी प्राचीन पद्धति पे और स्वस्थ और निरोगी रहेंगे।
जी। गुरुजी, पूरे भारत में ये आरोग्य केंद्र खोलने का पूरा बीड़ा उठा लिया ऐसा लगता है मुझे। आप कभी बम्बई, कभी sohna, कभी रोहतक है, तो कभी पंजाब, कभी हिमाचल, तो पूरे भारत में शायद ही आप ये इस तरीके से।
देखिए, पूरा भारत का मतलब है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो भी हमारा, जो हमारा ज्ञान है तो पूरे भारत में ही था।
लेकिन बाकी स- जो गुरुजी हैं वो ज्ञान देते नहीं, आप तो सबको ज्ञान दे रहे हैं, शिष्य बना रहे हो ये।
देखिए, ये भी कुछ कमियां रही हैं हमारे, मतलब जो हमारे जो जानते हैं, जो उनके अंदर नाड़ी विशेषज्ञ हैं, उनके अंदर भी कुछ बह रहा है कि भी हम कुछ दे देंगे तो दूसरा बैठ जाएगा हमारे बराबर में और उसको मतलब, अ, तेरी इनकम कम हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं है। एक सौ चालीस करोड़ की जनसंख्या है, आप कहाँ तक जाओगे, किस किस को आप ठीक करोगे? समझिए, डॉक्टरों के अगर लाइन ल-, फौज लग गई है, खड़ी है, करोड़ों रुपया ले, अ, एमबीबीएस करके आते हैं, तो वो भी तो कमा रहे हैं। लेकिन हमारी एक सोच बदलनी है हमें। हम देना इसलिए चाहते हैं कि जो हमारी आज एलोपैथी ने जो कब्जा कर रखा उसको कैसे ख़त्म किया जाए। मान लीजिए अगर 30 लाख डॉक्टर हैं तो हम चाहते हैं कि 40 लाख हमारे वैद्यगण हो, हर गांव में हमारा एक न्यूरोथेरेपिस्ट हो, हर गांव में एक नाड़ी विशेषज्ञ हो, तभी हम सोने की चिड़िया बना सकते हैं। तो हमारा लक्ष्य है, हम जहाँ तक जाया जाएगा, जो भी हमको बुलाएगा हम वहाँ जाएंगे और जो सीखना चाहता हमसे वो हम सिखाएंगे। और इस मुहिम को हमारे साथ आगे से आगे कंधा मिला के अगर बढ़ाएगा तो बहुत अच्छी बात है। मैं तो ये कहता हूँ, बीड़ा है हमारा तो चाप लिया है हमने।
तो हमारे साथ पहले तस्वीरों में दिखा दीजिए घुमा के, यहाँ पे रोगी इसी तरह से आ रहे हैं और अपना अपना इलाज करवा के जा रहे हैं। और यहाँ तीन दिन का कैंप है तो तीन दिन तो गुरुजी बुलाएंगे। गुरुजी ने बीड़ा उठाया है कैंप लगाने का और अक्सर यह कैंप दुबई तक भी कैंप लगाने वाले हैं बहुत ही जल्दी, क्योंकि ayurved का प्रचार ये चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हो और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे शिष्य बने और हमारा एक ayurved का बहुत बड़ा एक एम्पायर खड़ा हो जाए। और गुरुजी के एक इंटरव्यू में ये भी कहा था कि राजू दीक्षित को फॉलो कर रहे हैं, हर घर हिंदुस्तान का स्वस्थ हो और वो भी थोड़े से पैसे में कोई बिगड़ दवाई के तरफ के ना मरे। गुरुजी का ये भी एक सपना था। आज ये हिमाचल में पहुंचे हैं, कभी रोहतक कभी गुड़गांव। गुरुजी मेरी एक बोर मैं जाना चाहूँगा, मुख्यालय है गुड़गांव दिल्ली आपका, वहाँ पे तो दवाई ayurved की मिल जाती है।
जी। जी।
जैसे किसी को दवाई की जरूरत होती है, जैसे किडनी खराब है या किसी को cancer है या जैसे और भी कई जैसे नड़ा नुड़ा की जैसे बदना ये जैसे नाभि में जैसे धरण दिख जाती है, डॉक्टरों की इनका तो पता नहीं होता, तो वो दवाई किसी को ज़रूरत होगी, cancer जैसे रोगी है, जैसे और भी जो गंभीर है, जो बड़ी बीमारियां हैं, तो वो दवाइयों का भी मुख्यालय यहाँ पे एक ayurved का यहाँ शुरू करेंगे कि या फिर दवाई वहीं से?
अभी, अभी तो यहाँ नहीं कर रहे हम दवाइयों का, दवाइयाँ तो अभी हमारे वहीं से आएगी, जो sohna गुड़गांव डिस्ट्रिक्ट में है, वहीं से दवाइयाँ यहाँ आएंगी अभी। लेकिन कुछ दिन बाद अगर हमें सहयोग मिला यहाँ, जैसे आम पब्लिक हमारी चाहती है, अब मेयर साहब हैं अपने ये हैं यहाँ, तो अगर ये सब चाहेंगे, पंचायत मेंबर हैं, सब चाहेंगे, तो ऐसा भी एक दिन आएगा कि यहाँ खुद बनाएंगे हम।
जी। तो हम गुरुजी मेरे साथ शेर सिंह पोसवाल जी हिमाचल में मौजूद हैं और हिमाचल की बातचीत तो जड़ी बूटियों की बातचीत आती है, तो हिमाचल में जड़ी बूटियों का भरमार है। जी गुरुजी, बॉम्बे जाते हो, दुबई जाते हो, वहाँ जड़ी बूटियाँ नहीं मिलती, आपके सिर पे ही जड़ी बूटियों का भंडार है, आपको ज़्यादा जड़ी बूटियाँ नहीं लानी नहीं पड़ेंगी, यहीं से जड़ी बूटियाँ।
यहाँ तो हम तो हम तो इस जो क्षेत्र के और himachalpradesh के जो हमारे भाई हैं और बहनें माता हैं, उनके शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें मौका दिया, यहाँ बुलाया और ऐसा एक मतलब क्षेत्र दिखाया है हमें जहाँ भरपूर है मात्रा में हमारे यहाँ मतलब दवाइयाँ उगाई भी जा सकती हैं। तो हम इनका आभार व्यक्त करते हैं और हम चाहते हैं कि ये हमारे साथ ऐसे ही कंधा से कंधा मिला के हमारा सहयोग करें और जो भी बच्चा, जो भी बहन भाई, जो भी सीखना चाहता है वो हमसे संपर्क करें, हम सिखाएंगे और अपना आगे संस्थाएं खोलेंगे, वहाँ बैठें, अपनी आजीविका भी कमाएं। आत्मनिर्भर भारत बनाने का भी लक्ष्य है हमारा और प्राचीन पद्धति को भी लाना हमारा लक्ष्य है। तो हम चाहते हैं कि इसको सीखें और अपना आजीविका भी चलाएं। तो बहुत ही, मैं तो ये कहता हूँ कि बहुत अच्छा दिन है आज कि यहाँ himachalpradesh में हमें समय मिला और इन सब सहयोगों के बीच में हमें बातें करने का और अपनी जो प्राचीन कला है उसको दिखाने का मौका मिला। तो मैं बहुत बहुत आभारी हूँ, धन्यवाद करता हूँ इनका।
तो हमारे साथ शेर सिंह पोसवाल जी खास बातचीत में मौजूद हैं, himachalpradesh के टाहलीवाल गांव के अंदर मौजूद हैं आज आप। और गुरुजी पूरा भारत भ्रमण करते हैं, कभी कहीं कभी कहीं। जो कोई कैंप लगवाना चाहता है ये वहाँ कैंप ही लगाते हैं, क्योंकि रोगियों को गुड़गांव उधर ना जाना पड़े, sohna गुड़गांव gurugram में, क्योंकि एक पोसवाल जी हर जगह तो भाग नहीं सकते, लेकिन जहाँ ज़्यादा रोगी होते हैं 200, 400, 500, तो 2-3 दिन का कैंप भी लगा देते हैं। जहाँ कैंप लगाते हैं वहाँ अपने एक शिष्य ज़रूर बना देते हैं। ये भी एक पोसवाल जी की खास विशेषता है। बाकी जो गुरुजन हैं वो शिष्य नहीं बनाते, वो खाली धन बनाते हैं, लेकिन इनकी एक अलग सी धारणा है, अपना शिष्य जरूर बनाते हैं।
हमारा सौभाग्य है जी, गुरु जी ने अपना शिष्य बनाया ताकि मैं आगे सेवा कर सकूँ जी।
जी जी
पूरे हिमाचल में और बच्चों को, मैं बच्चों को पढ़ाती भी हूँ, उनको शिक्षा भी देती हूँ थोड़ी, अब आगे और करूँगी जी गुरु जी के आशीर्वाद से। हर घर में एक नाड़ी विशेषज्ञ हो, मेरा यही मोटिव है जी।
ओके।
हर घर में नाड़ी विशेषज्ञ, हर बच्चा जो प्लस टू कर चुका है उसको नॉलेज हो, मेरा तो यही है पूरा।
तो हमारे साथ गांव के सरपंच, सरपंच जी हैं जी, क्या नाम है?
हाँ जी, हाँ जी। प्रकाश चंद।
तो टाहलीवाल गांव से हैं, तो क्या कहेंगे, आपके गांव में ही आज गुरुजी साक्षात्कार शेर सिंह पोसवाल जी आए हैं और एक निरोगी मुहिम चलाई है इन्होंने।
हाँ जी, हाँ जी। ਵਧੀਆ ਵਧੀਆ ਚਲਾਈ ਹੈ।
जी।
ਇਹ ਮੋਨਿਕਾ ਜੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਰੋਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਚਾਰਿਆ ਪੋਸਵਾਲ ਦੀ ਦਇਆ ਨਾਲ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਇੱਥੇ, ਇਹ ਵਧੀਆ ਠੀਕ ਰਹੇਗਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲਾਭ ਮਿਲਣਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ। ਹਾਂ, ਤਗੜਾ ਲਾਭ ਮਿਲੇਗਾ।
तो आपको लगता है अड़ोस पड़ोस के गांव के लोग भी फायदा उठा?
हाँ, उठाएंगे, उठाएंगे, बिल्कुल उठाएंगे, बिल्कुल जरूर उठाएंगे। हाँ, आस पास।
जी। तो ज-, ए, शेर सिंह पोसवाल जी ये अक्सर कैंप लगाते हैं पूरे भारत में, कहीं ना कहीं इनका कैंप रहता है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
तो ये चाहते हैं भाई ज़्यादा से ज़्यादा हम लोगों को ठीक कर पाएँ, और वो भी नाम मात्र के पैसे में, क्योंकि लोग गिरवी रख देते, गहने ज़मीन, तो भी ठीक नहीं हो पाते।
हाँ जी। हाँ जी।
और गरीब लोगों को तो बड़ी-बड़ी बिल्डिंगें हैं, उनकी तरफ देखना भी गुनाह है, वहाँ अस्पताल में घुसना भी गुनाह है, और ये चुटकियों में ठीक कर देते हैं। गुरुजी कहते हैं कि कई बीमारी तो ऐसी हैं जहां डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, अंगूठा लगाते ही स्वस्थ हो जाता है, लेकिन उस बीमारी के भी पाँच-पाँच लाख रुपए उन्होंने वो दे, दे देते।
ਲੈ ਲੈਂਦੇ, ਲੈ ਲੈਂਦੇ, ਲੈ ਲੈਂਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਸਹਿਯੋਗ ਹੈ। ਥੋੜ੍ਹਿਆਂ ਪੈਸਿਆਂ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਰਮਾਨ ਮਿਲ ਜਾਣਾ।
ਡਾਕਟਰਾਂ ਕੋਲ ਜਾਓ, ਉਹ ਬਾਕੀਆਂ ਡਰਾ ਡਰਾ ਕੇ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ, ਉਹਦਾ ਡਰਾ ਡਰਾ ਕੇ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ।
बिल्कुल जी, ओके
ਕਹਿੰਦੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਅੰਦਰ, ਕਹਿੰਦੇ 2 ਲੱਖ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰ ਲਓ। ਬਾਕੀਆਂ ਲੋਕ ਜ਼ਮੀਨ ਵੀ ਰੱਖਦੇ, ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਦੇ, ਤੇਰੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਮਿੰਨਤਾਂ ਵੀ ਕਰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਇਹ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਠੀਕ ਰਹੇਗਾ ਸਭ ਕੁਝ।
जी।
ਹਾਂਜੀ।
तो हमारे साथ ही गुरुजी बने हुए खास बातचीत में himachalpradesh के टाहलीवाल गांव यहाँ पे मौजूद हैं गुरुजी शेर सिंह पोसवाल जी। फिर आज नई जगह है और जगह नहीं है लेकिन मुद्दा वही पुराना है ayurved को लेके। और कहते हैं यहाँ कुछ दिन बाद पहाड़ों का क्षेत्र है, यहाँ जड़ी बूटियों को भरमार है, तो हमें दूर दराज भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ इन जड़ी बूटियों को पहाड़ों पे लोगों को पता नहीं है और गुरुजी भली भांति समझते हैं ये जड़ी बूटी जो पहाड़ों पे उगी हुई हैं ये किस तरीके की, ये तुरंत वहाँ तोड़ के बता देंगे। तो सबसे बड़ा फ़ायदा गुरुजी को ये होने वाला है क्योंकि पहाड़ों में himachalpradesh के जड़ी बूटियों की भरमार है, यहाँ से बाहर से दूर से कहीं खरीदनी नहीं पड़ेंगी, तो यही काफ़ी अच्छी खासी संख्या में दवाई बन जाएगी। और himachalpradesh में ही ये एक आरोग्य केंद्र बनाने जा रहे हैं ताकि लोग यहाँ पे दूर दराज ना भटकें और यहाँ himachalpradesh के यहीं पे इलाज करवाएं। और इलाज के साथ साथ 3 दिन का यहाँ पे कैंप है और ये आरोग्य केंद्र किडनी, लीवर, लकवा, सांस, पथरी, sugar, थायराइड, cancer, खुजली, बीपी रोगों का भी इलाज किया जाता है इसके साथ साथ, और cancer, नलों का, कई ऐसी बीमारी हैं। मैं गुरु जी को सैल्यूट करता हूँ, पोसवाल जी को, क्योंकि ये वो शख्स हैं जहाँ जाते हैं कैंप वहाँ एक शिष्य ज़रूर बना लेते हैं। और आपको भी वास्तव में कैंप लगवाना है, आपको कुछ सीखना है, उम्र गुरु जी ने बता दिया, कोई उम्र मायने नहीं रखती और ये विद्या घर घर पहुंचाना चाहते हैं। गुरु जी का एक मकसद है कि हिंदुस्तान में बिगड़ दवाई के हजारों लोग तड़प तड़प के मर जाते हैं, उनको दवाई नसीब नहीं होती, क्योंकि एलोपैथिक दवाई इतनी महंगी होती है कि आदमी ले ही नहीं सकता और ऑपरेशन करवा नहीं सकता। बगैर ऑपरेशन के, बगैर चीर फाड़ के गंभीर से गंभीर दवाई ayurved में लेके ठीक हो सकते हैं। गुरुजी शेर सिंह पोसवाल जी मेरे साथ आज himachalpradesh में मौजूद हैं और टाहलीवाल गांव में 3 दिन का कैंप है इनका यहाँ पे। और 3 दिन के कैंप के बाद ये रोहतक इंद्रप्रस्थ कॉलोनी शीला बाईपास के नज़दीक 16, 17, 18 वहाँ पे कैंप है। उसके बाद फिर आगरा में कैंप लगाया जाएगा, फिर बॉम्बे वगैरह हर जगह जाते हैं और अपने शिष्य भी बना रहे हैं। साथ साथ हिमाचल के लोगों को हमारे गुड़गांव या कहीं दूर ना जाना पड़े दवाई लेने के लिए या फिर, ए, ये ayurved थेरेपी के लिए। और इसी तरीके से ट्रीटमेंट चल रहा है। ये दिखा दीजिए तस्वीरें, हम यहाँ लगभग सुबह से ही मौजूद हैं और ये इसी तरीके से गुरुजी लगातार लगे हुए हैं टाहलीवाल गांव himachalpradesh के। और शेर सिंह पोसवाल गुरुजी की बातचीत करें, गौशाला चलाते हैं ये, और निःशुल्क स्कूल चलाते हैं बच्चों का, जो गरीब बच्चे हैं, जो पढ़ने में सक्षम नहीं है, जिनके कापी किताब नहीं है, उन बच्चों को कहीं ना कहीं कापी किताब देना, फ्री शिक्षा देना और गौशालाओं में दान दक्षिणा, गौशाला चलाना, पोसवाल गुरुजी अक्सर ये कर रहे हैं गुरु gurugram के नज़दीक sohna के अंदर। और इसी तरीके से गुरुजी सेवा में काफ़ी वर्षों से, यानी कि बचपन से ही सेवा में हैं। बीच में गुरुजी ने यह विद्या को छोड़ दिया था, कोरोना काल में लोगों का दुख देखा, तकलीफ समझी, यानी कि डॉक्टर लोगों किसी तरीके से लूट रहे थे कि फिर इन्होंने दोबारा से इस पद्धति को लेके आना पड़ा। और अब ये भारत भ्रमण पे निकले हैं कि मैं रहूं ना रहूं, लेकिन ये जो तो पद्धति है ये जिंदा रहेगी। गुरुजी अक्सर कहते हैं, गुरुजी गौशाला चलाते हैं, स्कूल चलाते हैं, अब दोबारा इस इसमें लौटे हैं, तो गौशाला स्कूल को कैसे संभाल पाएंगे?
देखिए, ये सब आप जैसे भाइयों का और सबका प्रेम है, वो सब हो जाता है, सब सहयोग करते हैं हमें, तो ये सब हो जाता है। वहाँ कर रहे हैं, सहयोग कर रहे हैं स्कूल के लिए, स्कूल वाले सहयोग कर रहे हैं, चला रहे हैं, गौशालाएँ वाले गौशाला देख रहे हैं। तो हम अब हरमन पर निकल गए हैं बाहर। हम चाहते हैं कि इस विद्या को भी ऐसे ही बढ़ाया जाए ताकि ये हमारी परंपरा कायम और जिंदी रह सके। एलोपैथी से हम बर्बाद जो हो रहे हैं उससे बच सकें, ये हमारा लक्ष्य है।
लगता है हिंदुस्तान के दिमाग में, लोगों के दिमाग में बात आएगी जल्दी, क्योंकि विदेशी समझ चुके हैं हिंदुस्तान के लोग।
जी बिल्कुल नहीं। देखिए, विदेशी समझ चुके, आप बिल्कुल ठीक करें कि जो विदेश पढ़ आया वो समझते हैं कि कुछ ज़्यादा ही यानी पढ़ा लिखा, लेकिन वो महामूर्ख हो जाते हैं, अपनी संस्कृति को भूल जाते हैं। लेकिन अब सब देखते हुए प्राचीन पद्धति भी जब से कोरोना काल आया है, प्राचीन पद्धति पे आ रहे हैं लोग, तो इसलिए अब ये ज़्यादा समय नहीं लगेगा। अब जैसे हमें ये मिले हैं सहयोग, हमारे चार पांच जगह सेंटर खुल गए हैं। आज यहाँ मोनिका जी हमारे शिष्य बने हैं, यहाँ इन्होंने सेंटर खोल लिया है, ठीक है, यहाँ हमने सेंटर खोल दिया। अगला हम जैसे रोहतक में खोल रहे हैं, तो शीला बाईपास पे इंद्रप्रस्थ, हाँ, फिर आगरा में खोल रहे हैं। तो ऐसे पाँच छः जगह हमारे सेंटर खुल चुके हैं। और sohna मेन दमदमा रोड पर हमारा गुरु-, gurugram में बड़ा सेंटर है ही, वहाँ चल ही रहा है। तो
दवाइयों का फटाफट ये बीमारी बताइए, सबसे गंभीर बीमारी कौन सी है जिनका लंबा इलाज चलता है और वो दवाई लेनी पड़ती है?
देखिए, ये गंभीर जो बीमारियां जैसे sugar से हम कह देते हैं, cancer है हमारे, ये सर्वाइकल जिनको हम मानते हैं, ये थोड़ी सी लीवर और किडनी, ये थोड़ी गंभीर बीमारियां, लेकिन ये भी छः महीने के अंदर।
हार्ट भी तो है, हार्ट
हार्ट कोई गंभीर बीमारी नहीं है, हार्ट तो बना दिया है। उनको भी पता है कि जैसे कभी देखा होगा कि जब हार्ट पेशेंट को ले जाते हैं ना, तो वो वहाँ ले जाके ऐसे मारते हैं और ऐसे दबाते हैं, ब्लॉकेज उससे ही ख़त्म हो जाती है। शरीर के अंदर ही नब्बे परसेंट ब्लॉकिंग को ख़त्म करने का परमात्मा ने ये नुस्खा दे रखा है। तो लेकिन उनको लूटना होता है, इसलिए वो हमारा ऑपरेशन कराते हैं, वरना ऐसे ही मार के वो बिल्कुल फिट हो जाता है। तो हार्ट के कोई गंभीर बीमारी नहीं है ये। हाँ, cancer गंभीर बीमारी है जैसे, sugar, sugar भी कोई खास बीमारी नहीं, किडनी लीवर की बीमारी है।
और sugar, किडनी, लीवर, डायलिसिस पे जाते हैं।
हाँ, जो डायलिसिस पे चले जाते हैं वो छः महीने में कवर हो जाते हैं बिल्कुल।
क्या बात है जी, छह महीने में ठीक हो जाते हैं।
और ये नहीं कह रहा मैं कि मेरे पास ही लें, आप कहीं से भी, मतलब ayurved जो दवाई ले रहे हैं उसके साथ साथ पीपल और नीम का रस एक सुबह आधा कप और आधा शाम को लेते रहें, छः महीने में रिकवर हो जाएगा।
क्या बात है गुरु जी, बहुत अच्छा लगता है आपके साथ, हम भी <laughs> भारत भ्रमण पे हैं और ये लगातार बहन जी क्या कहेंगे अब थोड़ा सा
अब तो सर काफ़ी फ़र्क है पहले से।
पहले का
हाँ जी, हाँ जी सर। पहले पहले तो मेरे से बैठ के उठा नहीं जाता था और बैठने उठने में दिक्कत होती थी, चलने में भी, टांगों में दर्द, backpain तो हमेशा ही रहती थी, ना झुक सकती हूँ ना कुछ। अभी ये है थोड़ा फ़र्क पड़ गया। हाँ जी।
तो फिर तीन दिन आपको
हाँ मैं आऊँगी सर।
और दवाई भी एक महीने की देंगे ayurved
हाँ जी, हाँ जी सर। सर तो इतनी जगह धक्के खाने से तो एक जगह ठीक है ना, ये तो है।
सही बात बोल रहे हो आप।
हाँ जी। <laughs>
तो यहाँ मोनिका शर्मा है himachalpradesh टाले वाले गांव में, और हमारे साथ यहाँ लगातार लोग बने हुए हैं। दवाई देंगे और साथ साथ दवाई के साथ साथ गुरुजी देखेंगे इनको दवाई की ज़रूरत है या नहीं ayurved की, दवाई भी देंगे, पीने की भी देंगे, वो होगी ayurved दवाई बिल्कुल सौ प्रतिशत। और ayurved की दवाई की बातचीत गुरुजी से हमने बातचीत की थी, जैसे आप रोज़ रूटीन में खाना खाते हैं इसी तरीके से ayurved दवाई ले सकते हो, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। थोड़ा बहुत परहेज बताते हैं, तली हुई चीज़ें वगैरह, ये शराब मीट इनका, ये तम्बाकू वगैरह, तो थोड़ा सा इनका तो परहेज करना पड़ता है इन दवाइयों पे, बाकी जो खास कोई परहेज होता नहीं है। भाई कहें आप बड़ा परहेज होता होगा तो हमें बड़ी खुशी मिलती है हमारी खबर देख के आप गुरुजी के साथ, और लोग फ़ायदा उठा लेते हैं, लाखों लोगों करोड़ों रुपए से बच जाते हैं, कटने फटने से बच जाते हैं। तो इससे बड़ी और सेवा क्या हो सकती है। और गुरुजी ये सेवा ही कर रहे हैं। जो पैसा थोड़ा बहुत गुरुजी के पास आता है आप लोगों से, वो गौशाला चलाते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, अनाथों को किताबी, पेन, कॉपी, ड्रेस वो देते हैं, वो पैसा उधर लगा देते हैं। तो गुरुजी के साथ बड़ा अच्छा लगा। आज हम himachalpradesh के टालीवाल गांव में मौजूद थे और सभी लोगों से बातचीत करवाई है और हमें बड़ा अच्छा लगा गुरुजी से बातचीत करके, यहाँ के लोगों से बातचीत करके। आप himachalpradesh में भी आप ये फ़ायदा उठा सकते हैं, दूर दराज जाने की ज़रूरत नहीं है। मोनिका शर्मा जी इनके शिष्य बन चुकी हैं। तो सभी इन बातों के साथ मैं munnalamba, मेरे सहयोगी विनय सिंधु के साथ haryananews24। नमस्कार, जय हिंद।